हेई गाईज, वालकम बैक टी जरू स्टेडी पॉइंट और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके SSC JE 2019 के एक्जाम के बारे में कि किस तरीके सा आप प्रिपरेशन कर सकते हैं उससे पहले हम बात कर लेते हैं आपके SSC JE 2019 के एक्जाम की डेट आ चुकी है जूकि आपका कंड़क कराया जाएगा 30 मार्च से लेकि 2 अप्रियल के बीच तो आपको अभी से किस तरीके से अपने प्रिपरेशन करनी हैं अगर आप सिवल इलेक्टिकल और मेगैनिकल के स्टूडेंट हो कि आप SSC JE 2019 को क्रैक कर सको ठीक है आपको को एकदम लास्ट गोल सेट न आप ये वीडियो हमारे चैनल पर फर्स टाइम देख रहे हैं तो अभी के अभी आप 06 Study Point को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि फ्यूचर में सभी कुछ आपको material, study material, tips and tricks, किस तरीके से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कहा से study material मिलेगा, क्या book से उस करनी है, उन सभी के बारे civil, electrical and mechanical, अगर आपका support रहा तो, mechanical के तो for sure start हो ही जाएंगे, important books के बारे में बात करेंगे, और आपका daily routine, ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आपके free notes, guys, आपके free notes अल्री हमारे चैनल पर available हैं, बट हम updated notes आपके फिर से upload करने वाले हैं, क्योंकि उन में से कुछ PDF जो आपकी ऐसी हैं, जो खराब हुई हैं, बाकी सभी आपकी corrected हैं, तो आप वहाँ से उनको download कर सकते हो, और again हम उनको free new videos बना कर मैं upload कर दूँगा, आपकी notes के recording, आपकी branch के recording, free lectures भी आपके start कर दिये जाएंगे, अगर आप हमको support करोगे, हमारे चैनल को subscribe करोगे, और videos को share notes के लिए हैं, कोई भी classes, हम सिर्फ free study को support करते हैं, हमारे चैनल का motive यह है कि जो student study afford नहीं कर पातार, government job की preparation करना चाहता है, या फिर government job करता है, और उसकी preparation कर रहा है, तो उसको सही guidance मिले और सही notes उसको time से मिलते रहे हैं, ठीक है, तो free study material और books की PDF भी आपको time to time मिलती रहेग तो आपको RS school में खरीदनी है, खरीदनी है, फिर आप उसकी PDF सिर्फ simple लिखके RS school में civil engineering के जो MCQ वाली होते हो, उसको आप download कर सकते हो, या फिर गुपता है, गुपता आप download कर सकते हो, खरीद सकते हो, MCQ book होते है, आपकी 5000 plus MCQs सब ये books में आपके होते हैं, next आते है guys आपकी कौन सी book, next आते है guys आपकी RK Gen, mechanical के लिए, और RS खुर्मी, तो इन दोनों books में से आप कोई भी एक book को follow कर सकते हो, इस में भी आपके 5000 MCQs हैं, तो इसको भी आपको complete कर लेना है, next आते है guys आपकी electrical, electrical की guys आती है आपकी JB गुपता, ठीक है, तो ये तीनों books तो हो गए आपकी electrical, mechanical, civil के लिए MCQ book, MCQs book का आपका guys daily routine आपका ये है, अभी से, आज से, कल से, या परसो से, जब भी आप अपनी profession स्टार्ट करना चाहते हैं, अगर आपको exam crack करना है, SSC JE 2019, तो अपनी profession आपको आज ये कल में ही स्टार्ट करनी होगी, क्योंकि हम भी आपर आपके reasoning बहुत ज जाएंगे, ठीक है, तो ये तो आपकी books होगे important वाली, next आता है guys अपका daily routine, daily routine में आपको simply question करना, जो भी आपकी particular branch की book थी, जो भी हमने इन तीनों books में सापनी book खरे दिया, उसके simply आपको everyday 100 questions solve करने है, 100 questions आपके MCQs questions है, जो कि आपके theory based question है, तो 100 questions आपको theory आती हो, या ना theory मत पढ़ो, आपको theory पढ़ने है, वो भी मैं पढ़ाऊंगा, सब कुछ आपको हमारे channel पर मिलेगा, but आपको क्या करना है, आपको theory के साथ-साथ MCQs भी everyday solve करने है, ताकि आपको practice हो जाए, आपको कुछ questions ऐसे होते हैं, जो reasoning के questions, sorry, जो आपके technically के questions होते हैं, वो आपके GS की होनी चाहिए, कि आपके जो technical के questions हैं, वो आपके GS की तरह आप mark करो और आगे बढ़ो, ठीक है, तो 50 से 60% जो आपका paper आएगा, वो आपका इन तीन में से ही एक books आएगा, जो भी आपकी particular branch की है, क्योंकि 5000 questions में गाइस SI unit हमेसा आपकी same रहने वाली है, definition आपकी same रहने वाली आपको ये ज़रूरी भी नहीं कि आप दो book खरीदो, आपको simply एक book खरीदनी है, एक book को आप 4-5 बार practice करो, और आपको मैं एक चीज target बना कर चलो, कि like आपने एक book खरीदी, आप आज ये कल में एक book खरीद तो ये आपके पास already होए, तो अब ये आपका October चल रहा है, October के last आपको एक बार ये book खरीद खरीद करनी है, ठीक है, इसका target बना लो, theory के लिए भी मैं आपको बताऊंगे कि कहां से पढ़ना है, theory के लिए मैं आपको ये नोट्स प्रोवाइड करा रहा हो, free notes और क्या lectures आप यूज़ कर सकते हो, उन सभी के बारे में भी मैं आपको बताऊ इतनी है, ठीक है, lucent आप दो खरीद सकते हो, एक तो आपकी mcqs question वाली भी आती है, और एक आपकी कौनसी आती है, एक आती है आपकी general knowledge वाली जो आपकी याल दोती है, उसमें आपका theory type भी होता है, तो दोनों book भी आप खरीद सकते हो, और करना क्या है उसमें से, question वाली मै आपके बता देता हूँ कि आपके history से आपके जो important dates होती है, उससे related questions आते है, quality मैं सिर्फ और सिर्फ आपके articles और amendments आते हैं, वो भी आपके current affairs से related ही आते है most of the time, ठीक है, उसी के साथ आपके geography में सिर्फ और सिर्फ Indian geography आती है, world geography आज तक नहीं आई है आपके SSC में, सिर्फ SS SSJ में, ठीक है SSC में आपके Indian geography आते है, reverse से related questions आते है, river banks से related questions आते है, river banks किस कि city के किनारे पर, कौन से city river banks के किनारे पर situated है, इस type के questions आपको देखने के लिए मिलते हैं, आपके sports से related questions आते है, आने वाले sports से, आने वाले olympic से, world cup से, कौन से team जीती, कहा पर match हुआ, कौन सा stadium इस IOCL का chairman कौन है, या फिर आपका world bank का chairman कौन है, या फिर आपका RBI का chairman कौन है, RBI का headquarter का आप है, इस type के questions आपको SSC में देखने के लिए मिलते हैं, तो सभी series आपकी SSC JE की हमारे channel पर चलनी वाली है, तो अगर अभी तक आपने channel को subscribe नहीं गया है, तो अभी के अभी आप subscribe सब्सक्राइब बटन को दबा कर ग्रे करियो और bell icon दबाईए, ताकि future में सभी notification टाइम से मिलती रहे और आप SSC JE 2019 क्लियर कर लें अच्छे marks के साथ, अभी आपके पास कावी time है, 6 महीने आपके पास बहुत आराम से बचे हैं guys, अभी आपका October, October, November, December, January, February, March, तो 3 महीने के और within a month मैं आपको सब कुछ provide करा दूँगा, best quality वाला, जो एक student को अपने coaching में जाकर भी नहीं मिलेगा, ठीक है, और suggestion रही आपकी बात, coaching आपको join करनी चाहिए नहीं, आप मुझे comment करके बताए कि आप चाहते हूँ coaching के लिए मैं एक video बनाऊँगा, कि आपको coaching join करनी अगर आप motivated हो, demotivated हो, क्या आपकी problem है, क्या आपको solution चाहिए, आप मुझे नीचे comment करके बताए, आप freshly graduate हो या फिर आपको 2-3 सालों गए preparation करते हैं, वो भी आप मुझे नीचे comment करके बता सकते हैं, उसी के साथ अगर आपकी कुछ जादा serious problem है, तो आप हमको Instagram पर भी follow कर स So with that said, bye-bye, take care and all the best.